गुर्मार्णिक फ्रेंड्स वालकम टू माय चैनल अनुकी नौपत और आप देख रहें अनकंडिशनल लास पार्ट में हमने देखा था कि जो रश्मी रहती है वो जीया के साथ रहती है और जीया के बड़े को बहुत अच्छे से सैलिप्रेट करती है और काफी सादा में जब एक दूसरे के साथ क्लोसली होकर एक दूसरे के साथ बाटração कर रहते है तभी जीया का फोन बच्चता है और फोन वरेंग हुति है कॉसकी मौम का रहता है जो मौम उसे कहते है कि तुम कहा पर हो? कब आ रही हो, अब बड़ेपाटी है तुम्हारी सारे अजाना है य वोई लेना देना ही नहीं है क्या तो जो जिया की ममी है वो फर्स टाइम इतना थोड़ा सा लाउड और वॉइस में चलना रही थी वरना जिया की मम हमीश और सिर्फ बहुत स्वीट और क्यूट है तब ही वो कहती है ममा आप चिंता क्यों कर रही हो मैं यहीं पर हूँ रश्म जो घौट है ममीश को तो हमारे दोस्तों तुम्हाँ लेको तो महां बटे सेलिवरेट कर रहे हैं बट तुम्हें नहीं लगता है पर थोड़ी सी तैयारियां भी करा लो और हो सके तो रश्मी को भी लेकर आ जाना रश्मी भी करा देगी तो कहती ओके ममा, अभान रखो कि पाद में बात करती हूं. ऐसे कहके जिया जो है रश्मी की तरफ देखके और बोलती है बुलावा आया है, माता ने बुलाया है, तो तब ही रश्मी कहज रखती है, हाँ तो चलो आउंटी ने बुलाया है, अब चलो चलते हैं. ऐसे कहके यह लोग अपनी ड्रेस पहनते हैं, कि लोग तयार होके वहाँ खड़े होते हैं, तो जो रश्मी है वो ड्रेस पूरी पहनने के बाद भी रहती है, लेकिन उसने जो लव पाइट जो जिया ने उसे दिये रहते हैं, वो उसके पूरे बॉड़ी में दिख रहे रहते हैं, कभी हाथ में, कभी लिप्स पे, कभी चैक्स पे तो हर जगा दिख रहे रहते हैं तब ही जिया आते हैं तो अ कहते हैं,। तो अधिक रहते हैं, तो आध यह तो ड्रेस पेन के आए तो यह तो यही तो जाएंगे हैं, यहां कौन सी जाए बढ़े हैं, सब में जाने पहन दो लिखे हैं, और यह कुझ्त पेने के जब मिरर में खुद को देखती है तो बाप रे शॉक्त हो जाती है शॉक्त होकर देखकर बोलती है और ऑव माइगाड कि क्या किया जीया I mean, किसी को इतना ज़ादा लॉपाइट कैसे दे सकता है तो कहती है, तब जी आती है उसके पास और उसे बैख हक करती है और उसे बहुत प्यासे हक करती है कहती है, महबत मेरी, स्टैंप मेरा तो दूंगी ना, अब अपने प्यार की महर तो लगा दी लगानी थी, तो बस लगा दी आपकी उपर पर सच बताओ, कितनी प्यारी दिख रही है यार, ये सब देखने के बाद कोई भी इनसान समझ जाएगा कि बहुत प्यार से तो तभी कश्मी कहती है बत्ते मिजी छोड़ो, शाम को पाड़े पाड़ी है और उसमें मैं कैसे जाओंगी तो कहती है कि हाँ वो तो तुम्हें ड्रेस पूरी कवर अप पाड़ी पैन के आना पड़ेगा फिर कहती है कवर अप ड्रेस गर्मी के दिनों मैं पूरा कवर अप ड्रेस पैन आपको नहीं लगता कि पागल समझें के लोग मुझे कवर अप ड्रेस पैन के आना पड़े आपको थोड़ा कंट्रोल करके करना चाहिए था कर दिया ना वैसे हर कर दी तो कहती है अरे चिल ना में ज़िजा आज मेरे बर्डे के दिन मेरा गिफ्ता अन पैक किया तो एकसाइटेड में कर दिया पर इसका मतलब यह थोड़ी नहीं कि अब आप मुझे चिलाएंगी आप ऐसे चिलाया मत करो मुझे मुझे अच्छा नह बनकर मीजी तो बच जाएगी ना तो कहती साइंटर ऑफ अट्रेक्शन मैं आई यू सीएस बाइ दिस लुक यू अरे सेंटर ऑफ एट्रेक्शन तो कहती हाँ इन नेगेटेव वे सब आकर मुझे पूछेंगी कि क्या करके आई हो हाँ तो बता देना ना करने वाला कौन थ और क्या काबिली तारीफ है मैं इतना अच्छा करती हूँ मुझे पता भी नहीं था यार सब मुझे पता होता तो प्याली में ट्राइ करती यार छोड़ो तो रश्मी बोलती है तुम्हें पढ़नी चाहिए अब ये बताओ मुझे नीचे जाना कैसा है तो कहती है आच्छा अच्छा कार में जैकेट रखी यह ना जी आप पूझती है रश्मी उसले था औरके पीयारी सी जैकेट आर रहती है उसले उठाती है और लेकर आती है फिर रूम पर आती है रश्मी को देती है और बोलती है कवर इट I mean इससे तो लगबग बहुत कुछ चीज़े छुप जाएगी और शाम को जब मुझसे मिलने आओगी तो ऐसी कुछ जैकेट वगएरा पैन करा जाना तो कुछ कवर अप हो जाएगा तो रश्मी बोलती है ठीक है और ऐसे कहके यह लोग निकल जाते हैं और यही पूरा चले जाते हैं जो रश्मी रहती है वो जिया के साथ उसके घर जाती है पहले तो उसे ड्रॉप करने जारी रहती है फिर आंटी उसे बुला लेती है घर के काम वाम के लिए बड़े पार्ट रहती रहती है रात का सैलिबरेशन अच्छा जादा ग्रैंड होने वाला रहता है तो उनसे सब के लिए बुला लेती हूं तो रश्मी जो है वो मदद करना स्टार्ट कर देती है जीया के साथ दूसी तरफ फुटबाल मैच दूसी तरफ पासकेटबाल मैच चल रहता है जो जो नालंदा टीम रहती है वो तयार हो जाती है और वहाँ पर आके खड़ी हुई रहती है क्योंकि नालंदा टीम का जो काम रहता है कॉम्पुटेटर वो अजंता ही है क्योंकि हमीशा से रनर अप रही है अजंता तो अजंता टीम का जब selection होता है तो नारंदा टीम ना ऐसा हो सकता है उस समय सब की आखे दिकी हुई थी कि अब selection होते time कैसे होगा जो रिदी रहती है वो कायरा से बहुत प्यासे बात करती है उसे समझाती है कि अपना 100% देना है टेंशन मत लो जो भी होगा देखा जाएगा पर तुम अपना 100% देना बिलकुल भी टेंशन लेके मत करना कायरा जो रहती है वो बहुत ज़्यादा नर्वस होती है क्योंकि अभी तक उसने क्या किया था जितने भी बार बास्केट बॉल खेली थी वो तो stadium के अंदर खेला था और कुछ limited लोगों के साथ बट अब जो य मैच को देखेंगे जिस मैच में team selection होगा तो सबके लिए वो बड़ी चीज थी और competitors होगा है सबके सब आकर तो देख नहीं था तो रिद्धी मैम भी वहां जाकर बैठती है और कायरा को support करती है तब ही उनके बाजू में आकर संचना बैठ जाती है और संचना रिद्धी मै हमें तो बेहत पसंद है आप I mean इतने अच्छे से अपनी loser girlfriends को भी support करने काविले तारीफ होती है रिद्धी कुछ नहीं बोलती है और सी तरफ देख के बोलती है आपको नहीं लगता है कि आप कुछ जादा बब बोल रही है जी आपको control में बात करनी चाहिए क्योंकि आप जिसे loser कह रही है पता नहीं कोई winner हो अभी तो game start हुआ है और अभी तो matches बहुत सादा बाती है एक बात बता देते हैं गेम की खासियत ये होती है कि वो कभी भी पलट जाता है आप जो सोच रहे हैं कि आप जो आज जीत रही हैं कला फार जाएं सबसे अच्छा गेम का example तो अगर आप games के बारे में जानती हो तो आपको पता होगा तो आप जिस पे अपने इतना नाज करती है नाज है आपको वो भी चीज़े चली जाती है तो आप बैट के match देखिए तो match start हो जाता है तो सबसे पहले दीर दीरे सबी players रहते हैं तीन शाप players रहते हैं और उनके बीच में दीर दीरे एक एक player को भीजा जाता है और team wise divide किया जाता है और उस team के हसाब से जीतना रहता है तो पहले बहुत सारे individual selection होते हैं बहुत होती है कुछ select होते हैं कुछ select नहीं हो पाते हैं फिर उसके बाद at last जिब All का sidoes एक डिरा का chance पार इससे पहले का छे लोग आर्ड़ी मैंच खेल चुके रहते हैं जब Kaiira का chance आता है तो Kaiira बहुत जादा nervous रहती बहुत- riot सबसे पहले तो जैसी ग्राउंड में आती है तो सबसे पहले आजु बाजु की भीड को देखकर ही नर्वस हो जाती है वो इतने सारे लोगों को देखकर फेस नहीं कर पाती है बहुत टाइम पहले था कि जब कायरा पास्केट बॉल खेल की थी वड़ अब तो उसने कितने टा वो संजना को देखके और नर्वस हो जाती कि संजना वहां समाइल कर रही रहती है हस रही रहती है रिद्धी पहले कायरा की तरफ देखती है पिर कायरा की नजरा को पॉपी करते हुए देखती है तो पता चलता है कि वो संजना को देख रही है रिद्धी अपने सर पे हाथ तुछ नहीं हो सकता, इस मेरे कित्ती बार कहता कि मत देखना इधर उधर, जो भी है वहां देखना, थोड़ी देखना, तक ऐसी इधर उधर देखने के बाद वहां का जो कोच होता है वो चिलाता है, काईरा, काईरा आपको समझ में आ रही है, काईरा पर काईरा को जवाबी जैसे कि वह freeze हो चुकी है, she was frozen in that ground, उसे चार बार आवाज दी जाती है, कायरा, कायरा, तो वह कुछ सवाभी नहीं दे रही है, तभी कोच आता है, उसे हिलाता है, बोलता है, are you out of your mind, तुम्हें इमें चार बार से चला कर भुला रहो, क्या सोच रही हो, तुम्हें बास्केट बास्केट बाल टीमे सेलेक्ट होना है कि नहीं, होना है तो जाओ मैच खेलो, और अच्छे से खेलना, ऐसे करके चार रहते हैं, तो स्टार्टिंग में जो कायरा रहती है, जो वह बास्केट बाल अपने हाथ में लेती है, वह इतनी जादा नर्वस हो जाती है, कि उसे डर लगने लगा रहता है, तो उसके जो सीनियर्स रहते हैं, जो उसके साथ कॉम्पेटिक्ट कर रहे रहते हैं, वह फटक से बास्केट बाल जीन लेते हैं, इदा उदा लेते हैं, कायरा को बास्केट बाल मिली नहीं रहती है, वह कितनी कोशिश करती है, वट उसे नहीं मिल र अब स्कोर कुछ इस तरीके से रहता है चार और सीरो कायरा के पास बहुत कम ताइम रहता है क्योंकि यह आक्च्वल मैच नहीं रहता है यह क्या बोलते है ट्राइल मैच रहता है तो यहां पर जो डाइंग का जो डूरेशन होता है वो कम रहता है तो वह बहुत जादा नर्व पर्लाइम क्या है तो कहती है मैं नर्वस हो गई हुँ मुझे समझ में नहीं आ रहा हुआ है मैं क्या करूऊ- SelfErել contain c bus N र रही मुझे से नहीं हो रहा है यह यह मेरा ध्यानी नहीं है पता स्वेर्स ने मुझे से क्या हो रहा है एक सिंपल सी बास्केट बॉल है मुझे झीनना है, मुझसे वो भी तक नहीं हो रहा और चप mejorar मेरे संजणा को देखा है वो मेरे पे स्माइल कर रही वो सब मेरे सामने गूम रहा है मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है जो काईरा रहती है वो पैनिकों के धरादर बोले जा रही रहती है तभी जो रहती है वो उसे शान्त करती है वो उसे सुनो में की बात गेम जीतना किसी और के लिए है ही नहीं ना किसी और को कुछ साबित करना है ना किसी और की नजरों को कॉपी करना है देखना है ना किसी की स्माइल पर फोकस करना है आपको समझ में आ रहा है मैं आपसे क्या कह रही हूँ मैं सिर्फ आपसे ये कह रही हूँ कि आप इंजॉय करो हार जीत की बात अलग है बास्केट बॉल को अपनाओ तुम अगर किसी चीज़ को अपनाओगी तो वो तुम्हें अपनाएगा तुम इसे इंट्रेस दिखाओ बास्केट बॉल को लो इंजॉय करो अपने आप स्कोर हो जाएगा ये टेंशन में लोगी किया सामने वाला क्या सोचेगा कैसे नहीं सोचेगा क्या बोलेगा नहीं बिल्कुल भी नहीं तायरा ये मौका सिफ तुमारे पास है तुम्हें बस 40 मिनट्स हैं जिसमन से तुमने अपना 20 मिनट्स तो गवा दिये अब 20 मिनट्स है तुमारे पास इस 20 मिनट्स में इंजॉय करो हाद जीत तब कर तब देखेंगे और तुम्हें स्ट्राटेजी मैंने सिखाई थी ना कि सामने वाले के दिमाग प्रिवार करना होता है ना कि उसके हाथ पर या उसकी बास्केट वॉल पर उसकी दिमाग को सोचो उसे कंफ्यूस करो यह सब चीजह मैंने तुम्ह कहां चला जाता है जो में तुम्हें कुछ सीज़ से खाती हूँ तुम ना इतनी ऑपसेस्ट हो चुकी है संजना को लेकर की ऑन पूछो मत हार टाइम संजना संजना लिकते हैं अर्शना कंगी डेशन्न माटर वह कहां है क्या है वो तुम्हें पोक करके चली गई उसका क्या है वो तो select हो चुकी रह तुम नहीं हो रही हो तुमें नहीं लगता सदूंसर आझाय के लिए महनद करनी साधी करनी चाहिए अब जब वह आती है था इसका सिंबल सा मतलब होता है कि उसका फोकस बाशकेट बाल पर होता है और उसे आभी उसके सीनियर के हाथों में है unterstützen की अगर के लेकित थे खेलना था कि उसे वह सब्वार करो फिर वो फेसे जहों शत्राटो बोलके मोसी डिऐती है। राने चाहिए कि दर्माध और कि वामेश्ट कार सब्सक्राद कार सुम्त मैं, जा बाइसवाल झायदा षजेक्षेक्पट कार। और वो यह सोचता है यह तो उसको ऐसी हरा देंगे तो वो नॉर्मल कैश्वली वे में खेलना स्टार्ट कर देता है सामने यही चीज होती है कि यह जब अपने आपको लूसर बताती है तो वहां के जो सीनियर हो जाते हैं वो लीनियर हो जाते हैं प्लीनियारों के गेम खेल रहे रहते हैं और बास्केट बॉल को सिर्फ पासम पास कर रहते हैं जैसी वह बास्केट बॉल उसके आज पास आते है काहरा के वह वैसी वह बॉल को पकड़ती है और स्टार्ट कर लेती है जो छीन लेती है अब जब वो कायरा चीनती है तो वो फटा फट पहले फर्स गोल करती है जैसी फर्स गोल के पार उसके पास सेकंड बार बॉल आती है वो सेकंड गोल करती है थर्ड गोल करती है फोर्थ गोल करती है और ऐसे करके सबसे इतना वो अब लेवल पे आ चुकी रहती है वहां का जो पर अब उसने इतनी स्टार्टेजी उतने अच्छे तरीके से खेल रही है फिर थोड़े टाइम तक अब में चीज रहती है कि उसे वो जो एक और गोल करेगी तो जीट जाएगी बट वो गोल नहीं करती है वो अपनी पहले तो स्टार्टेजी समझती है और गेम को इंजॉय क करना स्टार्ट करती है वो सीनियरों के साथ खेलती है जैसे सीनियर उसके साथ पहले खेल गए थे अब वो सीनियरों के साथ खेलती है और वो बॉल नहीं देती है बॉल इधर रखती है और जो यहां पर जो रिद्धी रहती है वो बहुत सादा हैपी होती है क्योंकि उसने तो चीज़े सिखाई रहती है strategy, mind से game पे affect करना, वो सब हो रहा रहता है, ball इधर हो रही है, kaira अपनी ball देनी ही नहीं देती है, और उसका जो वो skills होते हैं, वो बहुत साधा attractive होते हैं, ये देखकर तो सब shocked हो चुके रहते हैं, ये बंदी अभी तक हारते हारते जीचकी, वह संचना कभी level इतना जाधा घुसे में हो रहा रहता है, कि वो हारना चाह रही थी, हराना चाह रही थी, उसने कितनी कोशिश करी, उसे prea pressure में दालना, सब कुछ करना, बट वो भेखती हैं और जब last time पे, जब सिर्फ 2 मिनिट बचे रहते हैं, तब kaira अपनी ball को लेकर उस basket में दालती हैं, और वो हारा हुआ game, चीट जाती है, कोश ये जब देखता है, तो वो बहुत impressed होता है, और अब kaira रहती है, वो already agenda team में select हो चुकी रहती है, agenda team का ये जो selection होते हैं, और जितने भी senior है, वो kaira को हाथ मिलाते हैं, बहुत ज़्यादा happy होते हैं, उसे hug करते है और कहते हैं कि माइंड ब्लॉइंग हो तुम, तुम्हाई जैसी बंदी में आज तक नहीं देखी, बहुत awesome हो, strategy कैसे करी तुमने पता नहीं, लेकिन बहुत अच्छा था, तुम्हारा कोच कौन है, जब उससे kaira से पूछते हैं, तो kaira चुप रहती है, और फिर कहती है, मेरी girlfriend ही मेरी coach है, जो मुझे ये सब सिखाते हैं, और ऐसे कहकर वो वहाँ से चली जाती है, कभी वहाँ पर जो लड़की रहती है, जो अजंता team की, leader बोलो, captain बोलो, जो बोलना है बोलो, तो captain जो रहती है, उसका नाम रहता है, Manali, जो Manali रहती है, वो इतनी impressed होती है, उसको game से, क्योंकि वो captain रहती है, उसे चाहिए, पर वो थोड़ा सा दुखी हो जाती है, ये सुनकर की, बंदी की girlfriend भी है, और अब वो उसे kaira बहुत जादा पसंद आने लगती है, एक interesting, बोल like करी रही रहती है, तभी जब रिद्धी के पास kaira बाक्त वे आती है, और बहुत tightly hug करती है, तो वो बोलती है, thank you, thank you so much, I can't even select on this agenda team if you are not supporting, आपका support, आपकी हर एक चीज मुझे इतने अच्छे से ये select करने पर मदद करती है, मैं क्या बोलूँ, मैं तो लगबग हारी चु कराया, thank you, thank you so much, you are the best person, तो कायरा बोलती है, तभी रिद्धी बोलती है, चलो बहार चलते है, ये लोग जाते है, कैंटीन में खाते है, क्योंकि कायरा बहुत ज़्या थक्तिकी रहती है, भूख लग रही रहती है, तभी कायरा को एक मेसेज आता है, वो जिया का रहता है, रिद्धी के बास भी वो आता है, तो रिद्धी बोलती है, बर्डे पार्टी इंविटेशन का कार्ड है, तो कहती है, हाँ, जीया ने भी जाये, तो कहती है, हाँ, चलो चलेंगे शाम को, फिर ऐसे करके ये लोग बहार पर चले जाते है, दोनों भी बहुत ज़्यादा थक साथ ये सीजस मतब बताती नहीं है, या सालिबरेट करना नहीं चाहती है, तब ही उसकी मॉम को बहुत जादा बुड़ा लगता है, कि मैंने ऐसा क्या कर दिया, कि मेरी बेटी मुझे इंपोर्टेंस नहीं देती है, हाला कि इसका रीजन था, क्योंकि वो जब भी देना चा तो मैं जाओ, आगर आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है, और ऐसे करके फोल कट कर देती है, तो ये बाद उसकी मॉम सुन लेती है, और मॉम भी जानकर खुश होती है, कि बड़े पार्टी उसको जाना है, क्योंकि एक तरफ उस टीम में सेलेक्ट भी हो चुकी है, और जाएगा, उसकी मॉम थोड़ी से कालकुलेटिव रहती है, मनी मटेरियल रहती है, मनी मनी का बहुत सूचती है, इस वज़े से वो हर चीज में फायदा नुकसान देख रही रहती है, कायरा ऐसी नहीं रहती है, उसे कोई फरक नहीं पड़ता है, वो तो इंजॉइबल गर् दूसी तरफ रिद्धी भी तयार होती है, रेडी हो रहती है, कि जिया के बर्डे पार्टी है, जिया रिद्धी, जिया रश्मी के साथ बहुत अच्छे से ड्रेस अप हो रहती है, क्योंकि जिया को ड्रेस अप जो उसकी बहुत प्यारा सा ग्राउंड रहता है, उसके अशे को बहुत लिए नियुक्राइब रिखे हैं तोड़ा सा तो रश्मी के दिवाग में चल रहा रहता है कि इतना तयार क्यूं करना है कि इसलेश के लिए कर दें पर वो इतना माम नहीं करती है असे तैयार कर से ब्हुल्पी चाहती लाउन टाइप का अड्वेस पहनती है और उपर जो एक स्टाइलिश तरीके से स्टोल लेती है जिसके वज़े से उसके पूरे ये नैक्स के वगएरा जिती भी कवर होनी चाहिए लफ पाइट्स वो हो जाती है रश्मी जिया जब बहार आते हैं तो उन्हें कृद्धी और का जायरा मिलती है तो बहुत जादा हग दूसरे को करते हैं इक दूसरे को ये बर्डे पार्टी बहुत अच्छी रहती है पूरे रिलेटिव साते हैं फ्रेंड साते बर्डे पार्टी का सेलिबेशन चली रही रहता है तो केक कटिंग के लिए केक आता है तो केक कटिंग होती सब कुछ celebrate होता है बहुत सब enjoy कर रहे रहते तभी जो जिया की मम्मी है वो announcement करती है तो वो ladies and gentlemen please give me our attention for a five minutes now my daughter is turned into 25 years and this is her 25th birthday wish you a very very happy birthday my dear sweetheart and this birthday मैं आपको कुछ surprise दिना चाहती हूँ so जिया please come on the street तो जिया जाती है वहां खड़ी होती है तभी वो कहती है my my daughter got engaged going to be engaged with with anubhav anubhav my anubhav pita out floor पर जिया was completely shocked जिया के मतब पूरी हालत खराब हो जाती है वहां रश्मी की हालत खराब हो जाती है रश्मी के हाथ में जो a glass of drink रहती है वह गिल जाती है और उसकी आखों में मतब इतना आसु आने लगते हैं जिया भी शॉक्त हो जाती है क्या है मतलब मेरी engagement मेरे लिए और मेरी birthday party पर मेरी engagement हो रही हो मुझे पता ही नहीं है रश्मी को ऐसा फील होता है कि जिया ने उसे हर चीज छुपाई है और उसे hide किया है उसे disguise किया है यहाँ पर तो जिया को कुछ भी नहीं पता रहता है और अनुबव जो उनकी childhood friend का बेटा रहता है तो उसके साथ engagement की बात कर देती है तब ही थोड़ी देर हो जाती है कि engagement की rings आती है रश्मी इतने गुस्टे से वहाँ से चली जाती है वो कुछ करती नहीं उसको इतना रोना आरा रहता है उसकी अहालत कराब हो जाती क्योंकि आपको सोचो जो पांच मतब आज दुफैर थे वो दोने intimate हुए वो दोने एक दूसरे के साल love confess किया उसने उससे शादी के लिए पूछा और यहाँ पर शौक तो यह लग गया कि उसकी तो शादी की से वैसी बात चल रही है यहाँ पर तो already engagement हो रही है यह देखकर तो हालत खराब हो गई जिया बहुत जादा confused हो जाती है उससे समझ में नहीं आ रहा रहता है कि वो क्या करे और जो engagement drink रहती है जब उसे अनुबफ पिनाई रहता है तो उसे एकदम से रश्मी नहीं रिखती है और वो भी इतनी panic हो जाती है तब ही वहाँ पर जो जिद्धी रहती है और कायरा रहत है और वो जो रिद्धी है वो रश्मी को समालने के लिए जाई रही रहती है तब ही वहाँ से announcement एकदम से माइक लेती है जिया और जिया चिलाकर वोती है रश्मी डोंट को mom let me just clear you one thing अनुबव तुम मेरे बहुत अच्छे दोस्त हो मैं बहुत इस्सत करती है तुम बहुत अच्छे इंसान हो बट मैं तुमसे प्यार नहीं करती है और mom dart आपने मुझसे बिना पूछे मेरी engagement fix करती है यह चीज मुझे पसंद नहीं है मैं किसी और से प्यार करती है और मैं उसी से शादी करूँगी चाहे यह चीज आपको बुरी लगे या सही लगे मैंने सोचा था इस बारे में मैं आप से खुछ डिसकर्स करूँगी पर आपने हालाती इस तरीके से कर दिये कि मुझे आज यहां करना पड़ेगा रश्मी I really love you I really really do I can't leave without you और आज जो मैंने तुम्हें प्रॉमिस किया कि मैं तुमसे ही शादी करूँगी तो हां मैं तुमसे ही शादी करूँगी मिले matter नहीं करता है कोई दियो रश्मी को प्रपोस जिया पुब्लिक कली करती है फूरे लोगों की सामने उसकी मॉम को इतना अजीब लग रहता है मॉम चिला रहती कि क्या बोल रही हो तुम होश में तो हो तुमारा क्या है रश्मी तो तुमारी दोस्त है न सिर्फ तुम कैसे कर सकती हो और दूसी बात वो तो एक लड़की है तुम्हें समझ में भी आ रहा है जीया तुम अपने दिमाग से पागल हो गई हो क्या कुछ भी कह रही हो मजाक है क्या तब ही जीया कहती है मॉम मैं मजाक ने मूड में हून है और बिलकुल भी नहीं है हा मैं रश्मी से प्यार करती है और रश्मी लगूं या नहीं लगूं मुझे फरक नहीं पड़ता बट अगर आज मैंने अपने प्यार के लिए स्टैंड नहीं लिया तो जिंद की भंड नहीं लेका हूं कि उसी वग जो अनुभाफ रहता है वो उसका चाल्डूट फ्रेंड रहता है तो वो एकदम से आंटी को बोलत हूं वो बोलता है कि जी आ तुमने कभी बताया है मुझे यू आ इंप्रेस्टे इन गर्ल्स तो कहती है और तुम्हार तो पहले बॉइफेंड से रह चुके है न तो कहती है हां तो आम बाइसेक्शुल इफ्यू है प्रॉब्लम इन दाट सरूरी नहीं है न कि मैं लेस्बि परता कि क्या है और तुम तो पड़े लिखे हो ना तुम्हें तो पता है ना कि love is beyond the genders सो तुम समझाओ मेरा तुम्हाय साथ कुछ भी नहीं है और ऐसे कहके वो माइक उसके हाथ में देकर चली जाती है और रश्मी का हाथ पकड़के वो ये दोनों बड़े पार्टी से बह पूरा निकलते हैं तो पूरा का पूरा माहुली एकदम गरम हो जाता है किसी नहीं सोचा था कि उस बरड़े पार्टी में ऐसी कुछ हाला तोंगे क्या होंगे रश्मी बस रोए जारी रहती है पर जो जीया है वो उसे बहुत टाइटली हग करके वो बोलती है यहार तुम उन्हें अपनी दोस्तों की बहुत सादा जरूरत रहती है तो दोलों रो रहे रहते तो जो रश्मी की हालत होती है वो समझाना बहुत मुश्किल हो जाता है पर जो जीया ने अपने बोल्डनेस आट्क्यूट दिखा के एकसेप्ट किया रहता है वो भी काबिले तारीफ र